हलो फ्रेंज आज हम बनाएँगे गोवी मंचूरियन जिसके लिए हमें चाहिए एक गोवी प्यास बारिक कटा हुआ केबेज और सीमला मेज बारिक कटी हुई बारिक कटी हुई चीली गालिक और जिंजर बारिक कटा हुआ सबसे पहले हम गोबी को मेरिट करेंगे उसके लिए हमें चाहिए एक चमच मेंदा एक चमच कॉर्ण फ्लोर और एक चमच राइस फ्लोर जिसको हम पानी में गोल के अच्छा सा पेस्ट बनाएंगे और इसको हम गोबी के साथ मेरिट करेंगे जिसमें हम थोड़ा black paper powder भी डालना है और उसके उपर एक थोड़ा सा thin coating होना चाहिए मेरिट का यह हमारा ready हो गया है अब हम एक fry pan लेंगे जिसको high heat पे हम तेल को गरम करेंगे हमारा तेल गरम हो चुका है अब उसमें एक एक करके हम गोबी को fry करेंगे और यह अयाद रखना है कि हमें उसे half fry करना है और उसको पहानी कर लेना है और उसके बाद हम उसे फिर से fry करना है यह पूरा crunchy हो जाए और अच्छे से golden brown color का हो जाए प्रवड़ा यह प्रवड़ा यह जाए प्रवड़ा यह जाए यह जाए आपके देख सकते हो हमारी गोबी गोल्डन कलर की हो गई है आपके अब हमें कडाई लेंगे तुछ तोड़ा टेल ला लेंगे तेल गरम होने पर हमें से जींजर और धाले की जो हमने अच्छे प्रवड़ा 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 यह जाए चाप किया हुए वो डालेंगे उसको मची तर रोस्ट करेंगे इसमें हम बारी कटा हुए प्यास डालेंगे बारी कटी हुए चीली उसमें हम कैबेज और सिमला मिर्च जो बारी कटा हुए वो डालेंगे इन सब को अच्छी तरह मिला लेंगे प्यास बारी को अच्छी तरह मिला अच्छी तरह मिलाणे भालेंगे लेक वो ड्रुआ जो बारी करेंगे प्यास अआ़ागे बाले जबागे इसका उन अवे झाल झाल यह हमार मिश्रन चीतर हो गया है इसमें हम प्रड़ा हाट सोस डालेंगे रेट चिली सोस टामेटर केचप और सोया सोस इसको चीतर हम बिला लेंगे और इसमें हम तोड़ा पानी डाल के उसको तोड़ा पतला करेंगे ता कि तो डिकरी बने झाल झाल अब हम इसमें तुरा स्प्रिंग और नेड़ करेंगे हमारी ग्रेवी अब ग्रेड़ी हो गई है अब हम इसमें चीके करके जो गोबी हमने फ्राइ किया है वो डाल देंगे उसको अच्छी तरह से मिला लेंगे अब हम अब है और यह हमारा गुबी मुंचुरुन तेयर हो गया आप देख सकते हो कितना कुप सुर्ण लग रहे हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो प्लिस शेर करिए लाइक करिए पर सब्सक्राइब करिए हमारा चैनल है अर्यास कीचन